Kellog and malloc पर अधारिक एक program C language में आएए देखते हैं इसे हम Kellog और malloc कहते हैं यानि Dynamic Memory Allocation से Related लिए यह देख सकते हैं यह program ने अगर मैं इसको यहां से compile करता हूँ तो यह compile हो जाएगा और फिर यहां से मैं इसको run करवा देता हूँ तो यह हमने अपने institute की website का नाम लिखा है जो हमने बनाया था यह अपने लिखा हुआ है www.thesignin.it